जब पेल्विक एरिया की मसल्स और लिगामेंट्स कमज़ोर हो जाते हैं तो इस कंडीशन में पेल्विक एरिया की मसल्स में और लिगामेंट्स में खिंचाव होता है और वो कमज़ोर हो जाते हैं, जिसकी वजह से यूटरस प्रोलैप्स हो जाता है, यानी कि जो बच्चेदानी होती है वो योनि के बाहर आ जाती है। पेल्विक एरिया में जितने भी अंग मौजूद होते हैं उनको अपने स्थान पर बनाए रखने के लिए लिगामेंट्स लगे होते हैं। जब ये लिगामेंट्स किसी कारण की वजह से कमज़ोर हो जाते हैं, वीक हो जाते हैं, तो इस कंडीशन में खिंचाव होता है और जो पेल्विक एरिया में अंग मौजूद होते हैं, जैसे कि यूटरस होता है, रेक्टम होता है, ब्लेडर होता है और भी कई तरह के अंग होते हैं, वहाँ पर अपने स्थान पर रुके रहते हैं। जब ये लिगामेंट्स वीक हो जाते हैं किसी कारण की वजह से, तब ये अंग बाहर आने लगते हैं या फिर अपनी जगह से दूसरी जगह पर शिफ्ट होने लगते हैं। तो इसी कंडीशन को प्रोलैप्स बोलते हैं। लेकिन आज हम बात करने जा रहे हैं UterineProlapse के बारे में, यानी कि बच्चेदानी का बाहर आ जाना। तो इसी बारे में आज जानेंगे UterineProlapse क्यों हो जाता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज करना चाहिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं, अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे कि ऐसे वीडियोस आपको हमेशा मिलते रहेंगे। तो सबसे पहले जान लेते हैं इसके कॉजेस के बारे में, क्या कारण होते हैं जिसकी वजह से महिलाओं में ये प्रॉब्लम आने लगती है। UterineProlapse किसी भी उम्र की महिला के साथ हो सकता है, लेकिन ये ज़्यादातर समस्या उन महिलाओं में देखी जाती है जिनको मेनोपॉज होता है, यानी कि उनका मासिक चक्र जो होता है, मेंसेस होते हैं, वो बंद हो जाते हैं। तो इस कंडीशन में उनको UterineProlapse होने की संभावना ज़्यादा होती है। इसके अलावा और भी कारण हो सकते हैं, जैसे कि प्रेगनेंसी। जो महिलाएं प्रेग्नेंट होती हैं, जब यूटरीन पर लोड बढ़ने लगता है तो इस कंडीशन में भी उनको UterineProlapse होने की संभावना हो जाती है। या फिर जो महिलाएं नॉर्मल डिलीवरी कई बार कर चुकी होती हैं, एक से ज़्यादा बार नॉर्मल डिलीवरी जो करती हैं महिलाएं, तो उनका जो यूट्रस होता है वो वीक हो जाता है, उनके लिगामेंट्स जो यूट्रस के होते हैं वो वीक हो जाते हैं, मसल्स कमज़ोर हो जाती हैं। तो इस कंडीशन में भी जो यूट्रस होता है योनि के बाहर आ जाता है या फिर वो योनि में आ जाता है, तो इस कंडीशन को ही UterineProlapse बोलते हैं। जिन महिलाओं का वजन बढ़ने लगता है, मोटापा आने लगता है, तो इस कंडीशन में भी उनकी जो लिगामेंट्स होती हैं कमज़ोर हो जाती हैं यूट्रस की, तो इस कंडीशन में भी उनको UterineProlapse हो सकता है। अगर किसी महिला को लंबे समय से खांसी आ रही है या फिर लंबे समय से कब्ज की शिकायत है, तो इस कंडीशन में भी उनको UterineProlapse हो सकता है। जिन महिलाओं को कब्ज की शिकायत ज़्यादा रहती है, मॉर्निंग में जब वो स्टूल पास करने के लिए जाती हैं तो उनको ज़्यादा जोर लगाना पड़ता है, जिसका असर उनके पेल्विक एरियाज पर पड़ता है और लिगामेंट्स कमज़ोर हो जाते हैं, उनमें खिंचाव होता है, तो इस कंडीशन में भी UterineProlapse हो सकता है। अगर किसी तरह का पेल्विक ऑपरेशन हुआ है तो इस कंडीशन में भी ये प्रॉब्लम हो सकती है। अगर पेल्विक एरियाज पर ज़्यादा रेडिएशन पड़ता है तो इस कंडीशन में भी रेडिएशन की वजह से यूटरिन कमज़ोर हो जाता है और यूटरिन प्रोलेप्स हो जाता है, यानी कि बच्चेदानी बाहर आ जाती है। इसके अलावा और भी कारण होते हैं, जैसे कि अनुवांशिकता। अगर किसी महिला के माँ को ये प्रॉब्लम रही है तो ज़्यादा चांस रहती है कि उनकी आने वाली पीढ़ी को भी ये प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि जो टिश्यूज़ होते हैं, मसल्स होती हैं, पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाती हैं, तो इस कंडीशन में भी उनकी आने वाली पीढ़ियों में ये प्रॉब्लम होने लगती है। जो महिलाएँ ज़्यादा वजन उठाती हैं या फिर वो झुककर काम करती हैं या फिर ज़्यादा देर तक बैठे-बैठे वजन वाला काम करती हैं, तो इस कंडीशन में भी उनको यूटरिन प्रोलेप्स हो सकता है। तो ये कुछ इसके कारण होते हैं जिसकी वजह से महिलाओं में यूटरिन प्रोलेप्स यानी कि बच्चेदानी बाहर आ जाती है। तो अब जान लेते हैं इसके सिम्टम्स के बारे में। इसके क्या लक्षण होते हैं जिन्हें देखकर आप पहचान सकते हैं कि किसी महिला को यूटरिन प्रोलेप्स की प्रॉब्लम है। जब यूट्रस को अपने स्थान पर बनाए रखने में हेल्प करने वाली मसल्स और लिगामेंट्स कमज़ोर हो जाते हैं तो सर्विक्स तथा यूट्रस वेजाइना में आ जाते हैं। इसके बाद ये योनि से बिल्कुल बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के कारण ये अंडरगारमेंट या सैनिटरी पैड से लगातार टकराने की वजह से इन्फेक्शन होता है या फिर सर्विक्स या यूट्रस में अल्सर हो जाते हैं। पेल्विक एरिया पर भारीपन महसूस होता है या फिर हल्का सा दबाव पड़ने पर भी उनको दर्द होता है। कभी-कभी वेजाइनल डिस्चार्ज होता है या फिर ब्लड भी आ सकता है। जब कोई महिला वजन उठाती है या फिर ज़्यादा देर तक बैठी रहती है तो इस कंडीशन में भी उसको ये एहसास होता है कि उसका जो यूट्रस है वेजाइना में आ गया है या फिर वेजाइना के बाहर आ गया है। तो ये कुछ इसके लक्षण होते हैं जिन्हें देखकर कोई भी महिला पहचान सकती है कि उसको यूटरिन प्रोलेप्स की प्रॉब्लम है। तो बात करते हैं इसके ट्रीटमेंट के बारे में। अगर किसी महिला को ये प्रॉब्लम हो गई है तो उसका क्या इलाज करना चाहिए। यूटरिन प्रोलेप्स का इलाज मेडिसिन से नहीं किया जा सकता है। हाँ, ये हो सकता है अगर उसको दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है या फिर और भी कई तरह की प्रॉब्लम हो रही है, वेजाइनल डिस्चार्ज हो रहा है, तो उसको रोकने के लिए या फिर उसको कंट्रोल करने के लिए, ठीक करने के लिए मेडिसिन डॉक्टर के द्वारा दी जाती हैं। और इसके साथ ही वेजाइनल पेसरीज दी जाती हैं। ये एक तरह की डिवाइस होती हैं जो महिला की योनि में डाल दी जाती हैं और यूट्रस को अपनी जगह बनाए रखने में मदद करती हैं। वेजाइनल पेसरीज अलग-अलग साइज की हो सकती हैं और ये कई प्रकार की आती हैं। अगर मेडिसिन्स देने से या फिर ये डिवाइसेस का यूज़ करने के बाद भी यूटरिन प्रोलेप्स की प्रॉब्लम ठीक नहीं हो रही है, प्रॉब्लम बढ़ती जा रही है, तो इस कंडीशन में डॉक्टर ऑपरेशन की सलाह देते हैं। एक तरह की सर्जरी की जाती है जिसमें कमजोर लिगामेंट्स और मसल्स को रिपेयर किया जाता है जो यूट्रस को अपनी जगह पर बनाए रखने के लिए मदद करते हैं। हर पेशेंट की कंडीशन अलग-अलग हो सकती है, उसी के अकॉर्डिंग एक्सपर्ट डॉक्टर के द्वारा ऑपरेशन किया जाता है। तो इस तरीके से यूटरिन प्रोलेप्स का इलाज किया जाता है। तो अब बात करते हैं इसके बचाव के बारे में। अगर किसी महिला को यूटरिन प्रोलेप्स की प्रॉब्लम है या फिर नहीं है, इससे बचने के लिए क्या-क्या उपाय किए जा सकते हैं। ऐसी महिलाओं को रेगुलर कीगल एक्सरसाइज करनी चाहिए। ये एक तरह की एक्सरसाइज होती है जो पेल्विक एरियाज की मसल्स को मजबूत करने में हेल्प करती है। और इसके साथ ही कब्ज से बचना चाहिए। अगर किसी महिला को कॉन्स्टिपेशन की प्रॉब्लम है, कब्ज की शिकायत है, तो उसको कब्ज से बचना चाहिए। अगर पहले से ही कब्ज की शिकायत है तो इसका इलाज करना चाहिए। ज़्यादा भारी वजन नहीं उठाना चाहिए और कोई भी काम झुककर नहीं करना चाहिए। अगर करते हैं तो हल्का करना चाहिए, ज़्यादा वजन वाला काम नहीं करना चाहिए। अगर किसी महिला का वजन ज़्यादा है तो वजन कम करने की कोशिश करनी चाहिए और मोटापा बढ़ने नहीं देना चाहिए। तो ये कुछ इसके बचाव होते हैं जिन्हें अपनाने से महिलाओं में यूटरिन प्रोलेप्स की प्रॉब्लम का खतरा कम हो जाता है। अगर प्रॉब्लम हो गई है तो उसको ठीक करने में ये उपाय अपनाने से काफ़ी मदद मिलती है। अगर आप इस बीमारी के बारे में डिटेल में जानना चाहते हैं तो आप कमेंट करें। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। आपको समझ में आया होगा यूटरिन प्रोलेप्स क्या होता है, इसके क्या कारण होते हैं, इसके क्या लक्षण होते हैं और इसका क्या इलाज होता है। आई होप दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आए हो तो मेरी वीडियो को लाइक करें। अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर लें, जिससे कि वीडियोज़ आपको हमेशा मिलते रहें।